फ्रेंड्स, मैं engineer Rahul Ranjan study India Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। सभी बच्चे प्रेजेंट हो जाएं, सभी को गुड मॉर्निंग। सभी बच्चे प्रेजेंट हो जाएं, वीडियो को लाइक और शेयर करें। सुबह के आठ बज चुके हैं, हम लोग इस समय जो है साइंस का क्लासेस देखते हैं जी। पॉलिटेक्निक का जो धमाकेदार तरीका से जो है क्लासेस यहाँ पे चलाया जाता है। आज हम लोग फुल थ्योरी एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं और उस चैप्टर का नाम है chemical reaction. Chemical reaction यानी रासायनिक अभिक्रिया। रासायनिक अभिक्रिया का हम लोग आज नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। आज हम लोग इसका फुल थ्योरी यानी पूरा कंप्लीट थ्योरी आज हम लोग देखने वाले हैं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। लगभग जितने स्टूडेंट यहाँ पे प्रेजेंट हैं सभी लोग अपना व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में जितना आप यूज करते हैं ग्रुप या फिर फ्रेंड सर्कल को सेंड करें हर जगह, ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग को इसका बेनिफिट हो सके। आज हम लोग पॉलिटेक्निक में नया चैप्टर केमिस्ट्री में देख रहे हैं chemical reaction, रासायनिक अभिक्रियाएं, इसका फुल थ्योरी होने वाला है। और आपको बता दूं कि पॉलिटेक्निक में हम लोग जो है ना केमिस्ट्री का ऑलमोस्ट 95% सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं जी, ठीक है ना। हम लोग 95% सिलेबस को कंप्लीट कर चुके हैं। ये आपका जो है बता दूं chemical reaction बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बचा हुआ था, ये चैप्टर आज कराना बहुत जरूरी था, इसलिए मैं सोचा कि ये दो क्लास में आपको पूरा कंप्लीट करा दूं। एक दिन आज जो है पूरा थ्योरी का क्लास चलेगा, इसके जो नेक्स्ट डे जो आएगा उसमें हम लोग इसका पूरा न्यूमेरिकल और क्वेश्चन को देखने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आपको बता दूं यहाँ पे PAID COURSE जो आप लोग के लिए लॉन्च किया गया है, जो स्टूडेंट अभी भी सोच रहे हैं ना वो सोचिए नहीं, जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन ये नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है। ये मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर, इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिए और इंक्वायरी कर सकते हैं। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपया में आपको पूरा कंप्लीट फुल सिलेबस का स्टडी पैकेज, स्टडी PDF आपको मिल जाएगा मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपया में। फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ तीनों सब्जेक्ट का फुल लेटेस्ट सिलेबस अकॉर्डिंग आपको मिल जाएगा। आप लोग जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए और सेल्फ स्टडी करने का टाइम आ गया और प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए, ठीक है ना। वीडियो भी इस चैनल पे सारा अवेलेबल है, वीडियो PDF से आप लोग जो है स्टडी कीजिए, कंटिन्यू रखिए स्टडी को एग्जाम तक, तभी आपका कुछ जो है आप सिलेक्शन ले सकेंगे, ठीक है ना। तो जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। लगभग 175 प्लस स्टूडेंट ज्वाइन ऑलरेडी कर चुके हैं। बस आप लोग जो स्टूडेंट कुछ बचे हुए जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। चलिए अब हम लोग शुरू करते हैं। कुछ सबसे पहले हम लोग बेसिक थ्योरी इसका देखेंगे जी, उसके बाद हम लोग आज पूरा कहाँ कहाँ से जो है ना इस चैप्टर में थ्योरी पूछता है ना वो चीज को हम लोग हाईलाइट करते हुए चलेंगे। आप अपना मोबाइल के क्वालिटी को थोड़ा जूम कर लीजिएगा ताकि स्पष्ट रूप से दिख सके कहाँ कहाँ से क्वेश्चन इस चैप्टर से एग्जामिनर निकालता है ना, वो चीज को आपको यहाँ पे छाट छाट के मैं बताऊंगा। आपको पढ़ना क्या है, स्किप क्या करना है, ठीक है ना। क्योंकि इस चैनल पर वैसे ही कंटेंट जो पढ़ाया जाता है जो ऑल एग्जाम में जो है मैक्सिमम टाइम आने की उम्मीद रहती है, ठीक है ना, वो चीज को यहाँ पे कराया जाता है। सबसे पहले देखिएगा हम लोग को जानना क्या है, chemical reaction. Chemical reaction के बारे में ये सब छोड़ दीजिए, हमारे हमारे चारों ओर वस्तुएं एवं समय के साथ परिवर्तित होती रहती है। समय के साथ वस्तुओं में यह परिवर्तन गुणों के अनुसार होता है, जिसमें कुछ टेम्परेरी और कुछ जो है उत्क्रमण यानी रिवर्स्ड हो सकते हैं या फिर कुछ परमानेंट होते हैं। इसको छोड़िए, ये यहाँ से क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा। पोस्ट यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग जैसे chemical reaction पढ़ रहे हैं ना, तो chemical reaction के बारे में जानना जरूरी है। अपना मोबाइल क्वालिटी को जूम आउट जूम कीजिए, यहाँ पे जूम नहीं सॉरी, आपका मोबाइल मोबाइल का क्वालिटी को थोड़ा बढ़ाइए, ठीक है ना, तभी आपको स्पष्ट रूप से दिख सकेगा। ध्यान से देखिएगा, पेड ग्रुप में इसका PDF अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान से देखिए क्या बोला जा रहा है जी, रासायनिक अभिक्रिया, यही टॉपिक हम लोग को पढ़ना है ना, chemical reaction ही पढ़ना है। बिल्कुल, जब कुछ तत्व आपस में संजोग कर यौगिक का निर्माण करते हैं अथवा यौगिक अपघटित यानी डिकम्पोज होकर दूसरे यौगिक या तत्वों को बनाते हैं, तो इसी को रासायनिक अभिक्रिया संपन्न होती है। यही क्रिया को जो है ना हम लोग chemical reaction यानी रासायनिक अभिक्रिया बोल सकते हैं। जब भी कोई तत्व, जब भी कुछ तत्व जो है ना आपस में संजोग करके एक यौगिक का निर्माण करती है अथवा यौगिक अपघटित यानी डिकम्पोज होकर कोई दूसरे यौगिक या तत्व बनाता है ना, इसी को हम लोग chemical reaction यानी रासायनिक अभिक्रिया बोलते हैं। अतः जिन क्रियाओं में से एक या एक से अधिक पदार्थों उपस्थित परमाणुओं के साथ रीअरेंजमेंट, यहाँ पे रीअरेंजमेंट के कारण भिन्न भिन्न पदार्थों का निर्माण होता है तो उसे रासायनिक अभिक्रिया भी बोलते हैं। या फिर दूसरे शब्दों में यह भी बोल सकते हैं, इसका डिफिनेशन है कि जब एक पदार्थ किसी दूसरे पदार्थ के साथ क्रिया करके अथवा कोई पदार्थ स्वयं ही क्रिया करके एक या एक से अधिक नए तत्व की रचना करती है, नया तत्व बनाता है ना, तो इस क्रिया को रासायनिक अभिक्रिया कहते हैं। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की अभिक्रिया करके क्या बनता है, H2O बनता है। बिल्कुल देख सकते हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलकर के जो है क्या बनता है, H2O यानी जल बनता है, ठीक है ना। यही अभिक्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, chemical reaction, रासायनिक अभिक्रिया बोलते हैं। ये बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है, यहाँ से 10 नंबर का एग्जामिनर जो है क्वेश्चन निकालता है, ठीक है ना। तो चलिए कहां से निकालता है वो चीज को देखेंगे। यहां से आपसे डिफिनेशन से नहीं पूछेगा, आपसे पूछेगा कहां से, वो चीज को देखते हैं। आगे बढ़ते हैं, लेकिन पढ़ना जरूरी है ना डिफिनेशन। कभी कभी अगर अगर बाई चांस पूछ दे तो आपको पता रहेगा तो आप बना सकेंगे, ठीक है ना। Cause of chemical reaction, chemical reaction का मेन कारण क्या है, रासायनिक अभिक्रिया के कारण क्या है, क्यों रासायनिक अभिक्रिया कराया जाता है, वो चीज को देखते हैं। रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया करने वाले पदार्थों के परमाणुओं के बीच बंधन टूटने और परमाणुओं के बीच नए बंधन बनने की क्रिया सदैव होती रहती है, और यही कारण है कि रासायनिक अभिक्रिया कराया जाता है, ठीक है ना। कोई आपस में बातें नहीं करेगा, ओनली स्टडी पे कंसंट्रेट कीजिए। आज फुल थ्योरी का क्लासेज है तो कंसंट्रेट करना है स्टडी पे। जिसको प्रॉब्लम हो रहा है चैट से, कोई किसी पे कमेंट कर रहा है तो आप अपना चैट को ऑफ रखिए और कंटिन्यू स्टडी कीजिए, ठीक है ना। क्योंकि मैं देख लूंगा तो ब्लॉक कर दूंगा, इसलिए आप लोग को फालतू कमेंट नहीं करना है, ओनली कंसंट्रेट रखिए आपको क्लासेज पे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं फिर।
आगे बढ़ते हैं, रासायनिक अभिक्रिया के चार तथ्य है जी, चार फैक्टर है। मेन मेन फैक्टर क्या है? Four factor of chemical reaction. रासायनिक अभिक्रिया के निम्नलिखित चार फैक्टर है, वो फैक्टर क्या है वो चीज को देखते हैं। ध्यान से देखिएगा, पहला फैक्टर है रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा परिवर्तन आवश्यक होता है। बिल्कुल इस फैक्टर को जानना जरूरी है, वीवीआई लगा लीजिए सभी लोग, ठीक है ना। रासायनिक अभिक्रिया में ऊर्जा परिवर्तन आवश्यक होता है। रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद बॉन्ड जो कि प्रोडक्ट सर्वदा नए गुण वाले होते हैं, जो नया जो बनते हैं ना, जो दो प्रोडक्ट मिलाकर के तीसरा बनते हैं ना, वो गुण वाले होते हैं, वो प्रोडक्ट जो है होते हैं सर्वदा नए एलिमेंट को फाउंड करते हैं, ठीक है ना। अगला पॉइंट जो आपसे बोला जा रहा है, उत्पाद सर्वदा ही अभिकारक से भिन्न दिखाई पड़ते हैं। बिल्कुल रासायनिक अभिक्रिया के उत्क्रमण यानी रिवर्स करना यदि असंभव नहीं होता तो यह अत्यंत कठिन भी नहीं होता। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा थोड़ा आपको एक्सप्लेन करके आपको डिटेल में समझाऊंगा, टेंशन नहीं लेना, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे अब ये जानना है ना, जानना क्या है कि रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप अनेक प्रकार की ऊर्जा उत्सर्जित होती है। कौन कौन ऊर्जा उत्सर्जित होती है, इस पॉइंट को भी लगाइएगा, पूछा जाएगा। प्रकाश ऊर्जा निकलती है जी, हीट एनर्जी निकलती है और मैकेनिकल एनर्जी निकलती है। जब रासायनिक अभिक्रिया कराया जाता है, लैब में भी कराया जाता है या फिर कोई फैक्ट्री वगैरह में भी करवाया जाता है ना, तो वहां पे क्या होती है, तीन प्रकार की ऊर्जा निकलती है, light energy, heat energy and mechanical energy. प्रकाश ऊर्जा, ऊष्मा ऊर्जा और एक क्या होती है, यांत्रिक ऊर्जा। आगे बढ़ते हैं, रासायनिक अभिक्रिया कुछ एग्जांपल है। Example of some chemical reaction क्या क्या है, श्वास लेना और छोड़ना, ये भी chemical reaction का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको सभी लोग रट लीजिए। एग्जाम्पल से 2007 या 8 के एग्जाम में ना एग्जाम यहां से क्वेश्चन निकाल पूछा था, ठीक है ना, इसका एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा। रासायनिक अभिक्रिया कौन कौन एग्जाम्पल है जी, श्वास लेना और छोड़ना किसका एग्जाम्पल है, रासायनिक अभिक्रिया का। शरीर के अंदर भोजन सामग्री का पाचन करना, ये भी रासायनिक अभिक्रिया का होता है, जो कि वहां पे ऑक्सीकरण का काम होता है। फलों का पकना, ये भी रासायनिक अभिक्रिया है। दूध से दही जमना, ये भी रासायनिक अभिक्रिया है। किण्वन द्वारा शराब का बनना, ये भी रासायनिक अभिक्रिया है। ये सारा जो, जो भी एग्जाम्पल है ना, सारा एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, सभी लोग याद कर लीजिएगा, प्रत्येक स्टूडेंट याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। विभिन्न प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया, different type of chemical reaction कौन कौन है जी, ये रिएक्शन जानना जरूरी है, सारा रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, सारा रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। पहला रिएक्शन का नाम है समांग अभिक्रिया। पहला रिएक्शन का नाम क्या है, समांग अभिक्रिया, ठीक है ना। समांग अभिक्रिया यानी होमोजेनियस, होमोजेनियस रिएक्शन इसी को बोला जाता है। वैसी अभिक्रियाएं, वैसा रासायनिक अभिक्रिया जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद दोनों की भौतिक अवस्थाएं समान होती है और उसी को ना होमोजेनियस यानी होमोजेनियस यानी समांग अभिक्रिया बोलते हैं। उदाहरण के लिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, उदाहरण आपको लोगों के लिए लाया गया है, ध्यान से देखिएगा।
एक N2 है, एक O2 है। N2 और O2 को दोनों को साथ में अगर रिएक्शन करवाते हैं तो क्या बनता है, 2NO बनता है। बिल्कुल, अगर H2 और I2 को मिलाते हैं तो 2HI बनता है। ये आपका रिएक्शन साथ में जानना जरूरी है। अगला अगर देखते हैं, अगला रिएक्शन क्या है जी, अगला जो रिएक्शन आपके सामने है वो है विषमांग रिएक्शन, हेट्रोजेनियस रिएक्शन इसको बोला जाता है। हेट्रोजीनियस रिएक्शन इसको बोला जाता है। वैसी अभिक्रिया जिसमें अभिकारक तथा उत्पाद दोनों की भौतिक अवस्थाएं भिन्न भिन्न होती है। दोनों का, इसका भी भौतिक अवस्था भिन्न है, इसका भी भिन्न है, वैसी को विषमांग अभिक्रिया। उदाहरण के लिए देख सकते हैं Zn plus H two S O four sulphuric अम्ल को अगर मिलाते हैं तो Z N S O four plus H two बनता है, ठीक है ना। ये उसका एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल देख लीजिएगा, एग्जाम्पल से क्वेश्चन निकलता है, ठीक है ना। अगला जो है संयोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया क्या होती है, इसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। वैसी अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ, दो पदार्थ क्या है, दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके एक नए पदार्थ की रचना करते हैं, उसी को कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। इसमें नए पदार्थों के गुण मूल पदार्थों के गुण से बिल्कुल ही भिन्न अलग होते हैं। नया पदार्थ जो बनता है ना वो इससे बिल्कुल ही अलग होती है तथा अभिक्रियाएं तत्वों अथवा यौगिक के बीच हो सकती है। उदाहरण के लिए देख सकते हैं, दो तत्व जो है ना, एक पहला ये तत्व है, दूसरा बी तत्व है, दोनों को अगर रिएक्शन करवाते हैं तो तीसरा जो तत्व बनता है वो ए बी के फॉर्म में बनता है। इसका प्रॉपर्टी ये दोनों से भिन्न होता है, अलग होता है। जैसे देखिएगा SO2 और O2 के साथ, दोनों के साथ अगर अभिक्रिया करवाते हैं तो SO3 बनता है, बिल्कुल ये दोनों से डिफरेंट प्रॉपर्टी का हो जाता है। उसी तरीका से CaO और CO2 को करवाते हैं तो CaCO3 बनता है। ये एग्जांपल किसका है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का, कॉम्बिनेशन रिएक्शन का जो है ना एग्जांपल देखते चलिएगा सभी लोग। अगला जो आता है चौथा नंबर का वो है वियोजन, इसी को अपघटन अभिक्रिया बोलते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन इसको बोला जाता है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन इसी को बोला जाता है। क्या होता है जी, वैसी इस, इस अभिक्रिया में होता है ना कि अपघटन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया से बिल्कुल अब जो है डिफरेंट होता है। ये जो है ना देखिएगा इससे विपरीत अपोजिट होता है। देखिएगा इसमें दो एलिमेंट बन करके दो एलिमेंट के साथ अगर अभिक्रिया करवाते हैं तो तीसरा एलिमेंट बनता है, लेकिन डिकम्पोजिशन में क्या होता है, तीसरा एलिमेंट यानी दोनों एलिमेंट का संयोजन जो होता है ना उससे करवा करके तीसरा जो बनता है वो आपस में अलग अलग ब्रेक होता है। यानी इसको बोल सकते हैं कि जो है ना डिकम्पोजिशन रिएक्शन कॉम्बिनेशन से बिल्कुल अपोजिट यानी उल्टा होता है। देखिएगा डिकम्पोजिशन में क्या है, अपघटन अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया से बिल्कुल विपरीत होता है बिल्कुल। अतः वैसी अभिक्रिया जिसमें एक बड़े यौगिक को टूटने से दो या दो से अधिक छोटे यौगिक बनते हैं और जिसके गुण के लिए यौगिक के गुणों से बिल्कुल भिन्न होता है, इसी को वियोजन अथवा अपघटन अभिक्रिया यानी डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोला जाता है। देखिएगा एक बड़ा यौगिक है, ये बड़ा यौगिक से मिल करके क्या बनता है, दो छोटा छोटा यौगिक में ब्रेक होता है। ये भी जो है दो बड़ा बड़ा यौगिक है, यहाँ से अगर मिल करके ना दोनों जो है ना छोटा छोटा एलिमेंट बनेगा। देखिएगा ये जो है एक के रूप में ब्रेक हो रहा है और दूसरा बी के रूप में ब्रेक हो रहा है। उसी तरीके से देख सकते हैं चूना पत्थर C S C O three को अगर हम लोग हीटिंग करते हैं, हीट देते हैं और कॉम्बिनेशन करवाते हैं ना, तो क्या बनता है, सी ओ बनता है और सी ओ टू बनता है, यानी कली चूना और सी ओ टू दोनों बनता है। उसी तरीका से K C I, K C I O three को करते हैं, हीट देते हैं तो two K C L plus three O two बनता है, ठीक है ना। इक्वेशन को यहाँ पे बैलेंस कर दिया गया है, टू के सी ओ थ्री यानी तीन दूनी छह और तीन, तीन दूनी छह दो ऑक्सीजन हो गया और दो के सी एल यानी बिल्कुल इक्वेशन बैलेंस है, ठीक है ना। अगला जो देखते हैं यह है विस्थापन अभिक्रिया, इसी को डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और सब्लिमेशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन इसी को बोला जाता है। सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसी को बोला जाता है। इसमें क्या होता है जी, ध्यान से देखिएगा, वैसी अभिक्रिया जिसमें किसी तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के यौगिक से उस तत्व के परमाणुओं को हटाकर स्वयं उसका स्थान को ग्रहण कर लेता है तथा नया यौगिक का निर्माण करता है, इसी को ना हम लोग डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन या फिर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बोलते हैं। देखिएगा यहाँ पे बी और सी कोई एलिमेंट है प्लस एक और एलिमेंट है, इसको विस्थापन करते हैं यानी सब्लिमेशन रिएक्शन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करते हैं तो बी अलग ब्रेक हो जाएगा, ए और सी अलग ब्रेक हो जाएगा। देखिएगा CuSO4, इसमें दो एलिमेंट है, CuSO4 को अगर Fe के साथ रिएक्शन कराते हैं तो कैसे ब्रेक होता है जी, एक तो Cu में ब्रेक हो जाएगा और दूसरा FeSO4 में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीका से देख सकते हैं एग्जाम्पल यहाँ पे सभी का दिया हुआ है, एग्जाम्पल आप लोग को देख लेना है। आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग देखते हैं यहाँ से क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा वो चीज को मैं आपको हाईलाइट करते चलूंगा और इसका बहुत ही धांसू धांसू क्वेश्चन मैं आपको लेकर के आऊंगा, ठीक है ना। जब ऑब्जेक्टिव करवाया जाएगा तो न्यूमेरिकल करवाया जाएगा तो ध्यान से देखिएगा। एक आता है डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो अभिकारक यानी दो रिएक्टेंट्स अपने ग्रुप को अदला बदली करके दो नए यौगिक यानी प्रोडक्ट बनाते हैं, उसी को अपघटन अभिक्रिया यानी डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन करते हैं। देखिएगा दो यहाँ पे यौगिक है, ठीक है ना, दो यौगिक है, दो अभिकारक है, उसके समूह को अदला बदली कर लेते हैं। देखिएगा ए और बी है और दूसरा सी और डी है, तो बनेगा क्या, अदला बदली कर लिया ना, ए और डी मिल गया यानी ए इसके साथ मिल गया और ए इसके साथ मिल गया। देखिए ए और डी मिल गया और बी और सी मिल गया। इसी को ना डबल डिकम्पोजिशन यानी दोनों जो है ना यहाँ पे अदला बदली कर ले रहा है, उसी को उभय अपघटन अभिक्रिया यानी डबल डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोला जाता है। देखिएगा AgNO3 plus NaCl के साथ अभिक्रिया, दोनों के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो NaNO3 बन जाएगा, यानी Na ये वाला आपको यहाँ पे चलाया और NO3 ये दोनों आपस में मिल गया और AgCl3 बन गया, Ag और Cl दोनों आपस में बन गया, यानी दोनों जो है अदला बदली कर ले रहा है। वो एग्जाम्पल में ऑलरेडी देख सकते हैं। अगला हम लोग देखते हैं, देखिएगा अभिक्रिया की प्रकृति के आधार पर उभय अपघटन की प्रक्रिया, यहाँ पे छोड़िए, यहाँ पे छोड़िए, प्रेसिपिटेशन, इसको पढ़ लीजिएगा, यहाँ से उतना क्वेश्चन नहीं पूछता। हाँ, उदासीनीकरण, न्यूट्रलाइजेशन से क्वेश्चन पूछता है। न्यूट्रलाइजेशन क्या है जी, वो चीज को समझिए। न्यूट्रलाइजेशन क्या है, देखिएगा यहाँ से क्वेश्चन एक निकलता है। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, यहाँ पे देखिए वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एसिड और अल्कली अपने समूह की अदला बदली करके लवण और जल बनाते हैं ना, उसी को उदासीनीकरण यानी यहाँ पे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं। देखिएगा NaOH क्या एक क्षार है, HCl क्या एक लवण है, तो क्या बन रहा है जी, NaCl बन जा रहा है यानी लवण बन जा रहा है, और दूसरा क्या बन जा रहा है, जल बन रहा है। यानी कहने का मतलब वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एसिड और अल्कली यानी क्षार दोनों अपने समूह में अदला बदली करके एक लवण और जल बनाते हैं ना, वही उस रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन यानी उदासीनीकरण रिएक्शन बोला जाता है। सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कोई आपस में बातें नहीं करना है जी। इसका PDF पेड ग्रुप में प्रोवाइड करा दूंगा। ये देखिएगा इंडिकेटर क्या है, किसी विलयन के गुणों अम्लीय, क्षारीय अथवा उदासीन की जांच के लिए एक विशेष प्रकार के रासायनिक यौगिक का प्रयोग किया जाता है जिसके निर्देशक और सूचक कहते हैं, इसी को इंडिकेटर कहते हैं। ये देखिएगा यहाँ पे यह यौगिक एवं अपने रंग में परिवर्तन लाकर यह सूचित करता है कि विलयन अम्लीय, क्षारीय और उदासीन है। ये कलर से पता चलता है। ये देखिएगा ये टेबल को याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, इसको याद कर लेना। यहां से एक क्वेश्चन जरूर दिखेगा जी, एक क्वेश्चन टेबल से जरूर दिखने को मिलता है, इसको याद कर लीजिएगा। रिमेंबर, रिमेंबर करना है, ठीक है ना, याद करना। देखिएगा आपसे पूछ देगा लिटमस, लिटमस का विलयन में देखिएगा कलर क्या क्या होता है, अम्लीय विलयन में क्या होता है, लाल होता है, क्षारीय विलयन में बैंगनी होता है, उदासीन में नीला होता है। उसी तरीका से मिथाइल ऑरेंज का पूछ सकता है कि अम्लीय में क्या होता है, गुलाबी होता है, क्षारीय में पीला होता है, उदासीन में नारंगी होता है। और फिनोल्फथीन के क्या होता है, अम्लीय में रंगीन होता है, कोई कलरलेस होता है, क्षारीय में गुलाबी और उदासीन में रंगीन होता है। इसको याद हर हाल में करना है, सभी लोग याद जरूर कर लीजिएगा जी उस टेबल को, ठीक है ना, वहां से क्वेश्चन देखने को मिलता है। यहां पे आइए, जल अपघटन अभिक्रिया, इसको हाइड्रोलिसिस बोलते हैं, इसी को हम लोग हाइड्रोलिसिस बोलते हैं। इस प्रकार की अभिक्रिया में वीक एसिड और वीक बेस के इसके लवण के लवण से जल के संपर्क में, जल से जो है ना, देखिएगा हाइड्रोलिसिस में क्या होता है, इस ये अभिक्रिया में क्या होता है कि वीक एसिड और वीक बेस के साथ लवण के लवण के लव, लवण जल के संपर्क में जल से भी क्रिया कर आंशिक रूप से अम्ल एवं भस्म बेस बनाते हैं। उदाहरण के लिए देखिएगा Na2CO3 plus two H two यानी सोडियम कार्बोनेट जो है ना टू एच टू एच टू के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, two N A O H plus H two C O three यानी कार्बोनिक अम्ल बनता है, ठीक है ना। एग्जाम्पल देख लीजिएगा। अगला जो है आइसोमेरिज्म रिएक्शन, इसको जो बोला जाता है ना आइसोमेराइज आइसोमेराइजेशन रिएक्शन, इसको जो बोला जाता है समावयवीकरण अभिक्रिया। यह वैसी अभिक्रिया है जिसमें किसी भी यौगिक के अणु में उपस्थित परमाणुओं के पूर्ण विन्यास के कारण एक नया यौगिक बनता है ना, जिसका आणविक सूत्र मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मौलिक रूप से आणविक सूत्र के समान होता है। इसी को ना आइसोमेराइजेशन रिएक्शन बोला जाता है। ये जो है इलेवंथ में टॉपिक है, पढ़ना ये सब, ठीक है ना। देखिएगा N H four C O C N O C N O break होकर क्या बनता है, बन रहा है N N H two dot C O plus N H two बन रहा है, यानी यूरिया बन रहा है, यानी अमोनियम सल्फेट से बन रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ से उतना क्वेश्चन नहीं पूछेगा, क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा, यहाँ पे आइएगा, रासायनिक संकेत जो है ना, केमिकल सिंबल, रासायनिक संकेत किसी भी तत्व के दीर्घ नाम को संक्षिप्त रूप से व्यक्त करने का प्रतीक या चिन्ह उस तत्व का संकेत कहलाता है। 1811 में ना बर्जिलियस द्वारा निकाला गया प्रणाली के अनुसार यह नाम दिया गया था। रासायनिक केमिकल सिंबल जो है ना बर्जिलियस द्वारा दिया गया था, 1811 में ये निकाला गया था, ठीक है ना, वो जो नामकरण किया था। यहाँ से क्वेश्चन आपसे क्या पूछेगा वो चीज को देखिए, ध्यान से देखिएगा, मैं इंडिकेट कर रहा हूँ। देखिएगा यहाँ पे मैं थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट समझा देना चाहता हूँ, ध्यान से देखिएगा। तत्व को अंग्रेजी, कोई भी एलिमेंट है ना, उसको अंग्रेजी, फ्रेंच या जर्मन नाम का पहला अक्षर संकेत के रूप में लिखा जाता था। कोई भी एलिमेंट का नामकरण जो हुआ था संकेत रूप में, सिंबल के रूप में जो संकेत दिया गया था, जैसे कार्बन का सी, ऑक्सीजन का ओ, हाइड्रोजन का एच, ये जो है कैसे दिया गया था, एलिमेंट के जो है ना अंग्रेजी या फिर फ्रेंच या फिर जर्मन का नाम का पहला अक्षर जो है संकेत के रूप में यूज किया गया था। जैसे देखिएगा कार्बन का सी लिया गया था, ऑक्सीजन का ओ, हाइड्रोजन का एच लिया गया था। उसी तरीका से अगर देखिएगा कि यहाँ पे जैसे एम जी बी आर दो लेटर में जो लिखा आता था, कैसे लिखा आता था जी, यहाँ पे देखिएगा, यदि दो या दो से अधिक तत्वों के नाम एक ही अक्षर से प्रारंभ होते हैं तो ऐसी स्थिति में तत्वों के नामों का पहला अक्षर और उसी नाम का कोई अन्य प्रावधान अक्षर संकेत के रूप में प्रयोग किया जाता था, जिससे पहला अक्षर बड़ा और दूसरा अक्षर छोटा होता था। देखिएगा जैसे मैग्नीशियम, मैग्नीशियम को कैसे यहाँ पे एमजी कैसे यहाँ पे लिखा गया था, पहला अक्षर एम तो बड़ा है और मैग्नीशियम, गणेशियम, मैग्नीशियम जी जो है ना, इसमें एक और भी जो है सबसे ज्यादा जोड़ दिया जा रहा है इस, इस लेटर पे, यानी एमजी इसका रखा गया था। ये जो कैसे नामकरण जो है तत्व को, एलिमेंट को किया गया था ना, वो चीज को यहाँ पे बताया गया है। ब्रोमीन का कैसे किया गया था, ये एक तो पहला अक्षर बी हो गया, ब्रोमीन, रोमीन यानी आर पे ज्यादा जोड़ दिया जा रहा है, यानी ब्रोमीन को बी आर इंडिकेट किया गया था, बेरियम को कैसे बी ए किया गया था, मैंगनीज को एम एन। ये सब जो है सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है, संकेत है, ठीक है ना, एलिमेंट का। देखिएगा क्वेश्चन यहां से पूछेगा, ये टेबल को भी भी आई, भी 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 आई जितना लिखना उतना, और स्टार मारिए, इसको स्टार मारिए, यहां से याद, इसको याद करना है, याद करना है, ठीक है ना। देखिएगा आपसे पूछ देगा सबसे हल्का तत्व प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला कौन सा है, ठीक है, तो आपको कौन सा बताना होगा, आपका आंसर कौन सा होगा, हाइड्रोजन, ठीक है ना। हाइड्रोजन है आवर्त सारणी का सबसे पहला तत्व है जो सबसे हल्का है, ठीक है ना, बिल्कुल ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारा चीज आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है ना। वैसे आपसे पूछा जाएगा दूसरा कि सबसे जटिल तत्व प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला कौन सा है, यूरेनियम, ठीक है ना। सबसे हल्का तत्व गैस में कौन सा है जी, तो आपका आंसर होगा हाइड्रोजन। सबसे भारी तत्व गैस में कौन सा है, आपका आंसर होगा रेडॉन। सबसे हल्का धा-, तत्व धातु में कौन सा है, लिथियम। सबसे दुर्लभ तत्व कौन सा है, एस्टैटिन, ठीक है ना। ये टेबल को हर हाल में याद कर लेना है, यहां से क्वेश्चन एग्जामिनर निकाल सकता है, यहां से क्वेश्चन जो है ना एग्जामिनर निकाल सकता है, याद कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे आते हैं। ये यहाँ पे क्या बोला जा रहा है जी, महत्वपूर्ण टॉपिक, महत्वपूर्ण पॉइंट को कलेक्ट करके वीडियो बनाया जाता है, इसीलिए आप जो है ना वीडियो को सिंसियर हो करके देखिए, तभी जो है ना जब इसका मैं कल जब क्लासेस करवाऊंगा, ऑब्जेक्टिव करवाऊंगा ना, तो वहां पे जो स्टूडेंट इस टेबल, जो इस PDF को अच्छे से स्टडी कर लेंगे, उनको कल का क्लासेस बहुत ही मजा आने वाला है, बहुत ही मजा आने वाला है। तो आप लोग को अच्छे तरीके से स्टडी करना, ध्यान से देखिएगा। कुछ तत्वों को संकेत उसका लैटिन नाम के अनुसार उपयुक्त दोनों विधियों की सहायता से किया जाता है। जैसे देखिएगा सोडियम है, सोडियम का लैटिन नाम इसको भी याद कर लेना है, वीवीआई है, ये टेबल भी वीवीआई है, स्टार मार्क कर देता हूं, याद कर लेना है। सोडियम का लैटिन नाम क्या है जी, नेट्रियम है, संकेत Na होता है। सोना का लैटिन नाम बहुत बार पूछा गया, ऑरम होता है, एयू। चांदी का लैटिन नाम क्या होता है, अर्जेंटम होता है, एजी। तांबा का लैटिन नाम क्या होता है, क्यूप्रम, सीयू, याद कर लीजिएगा सभी लोग। लोहा का लैटिन नाम क्या होता है, फेरम, एफी। पोटेशियम का लैटिन नाम कैलियम होता है, ठीक है ना। हर हाल में ये टेबल को याद करना है, सभी पेड स्टूडेंट हर हाल में याद कर लीजिएगा जी, जितने स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग याद कर लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं केमिकल फॉर्मूला पे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। केमिकल फॉर्मूला यानी रासायनिक सूत्र पे क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। संकेतों एवं संख्या संख्याकों का वह समूह जिसके द्वारा किसी तत्व या यौगिक के अणुओं की रचना होती है, उसी को रासायनिक सूत्र यानी केमिकल फॉर्मूला बोला जाता है। रासायनिक सूत्र मुख्यतः तीन प्रकार की होती है। अपना मोबाइल क्वालिटी को थोड़ा सा जो है ना क्वालिटी बढ़ा लीजिए ताकि स्पष्ट रूप से दिख सकेगा। पहला होता ही है इंपेरियल फार्मूला, दूसरा मॉलिक्यूलर फार्मूला, तीसरा स्ट्रक्चर फार्मूला होता है। मूलानुपाती सूत्र, अनुसूत्र और संरचना सूत्र, तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा बेसिक पूछ देख लेते हैं, ठीक है ना। मूलानुपाती सूत्र क्या होता है, इंपेरियल फार्मूला क्या होता है जी, ध्यान से देखिएगा। किसी यौगिक का वह सूत्र जो उस यौगिक के अणु में उपस्थित तत्वों के परमाणुओं की संख्या का सरलतम पारस्परिक अनुपात व्यक्त करता है, मूलानुपाती सूत्र या सरलतम सरल सूत्र कहलाता है। उदाहरण के लिए एथेन क्या है, सी टू एच सिक्स, इसमें एक अणु में कार्बन तथा हाइड्रोजन के क्रमशः दो और छह परमाणु है, अतः इसका सरलतम अनुपात जो होगा ना द्वितीय छह वन रेशियो थ्री के अनुपात में होगा। और यहां से एग्जामिनर क्वेश्चन निकालता है, यहां से जो है ना एग्जामिनर क्वेश्चन निकालता है, वीवीआई, इसको लगा लीजिएगा, ठीक है। उसी तरीका से एसिटिलीन का भी देख सकते हैं, और सी एच थ्री का भी मूलानुपाती सूत्र निकाल सकते हैं, एथेन का, बेंजीन का भी निकाल सकते हैं, ये सभी का जो है पूछा जाता है, ठीक है ना। हाइड्रोजन का भी पूछ दिया है तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है ना। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला अनुसूत्र क्या होता है, किसी यौगिक का वह सूत्र जो उसके अणु में उपस्थित तत्वों के परमाणुओं की वास्तविक संख्या को व्यक्त करता है, उसके वास्तविक संख्या को व्यक्त करता है ना, उसी को मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बोलते हैं। अनुसूत्र या मूलानुपाती सूत्र के समान होता है, इसलिए इसका एक सरल गुणांक होता है। ये जस्ट जो है ना थ्योरी है, ठीक है ना। यहाँ से देखिएगा, यहाँ से ये फॉर्मूला सभी को याद करने लेना है। मूलानुपाती सूत्र और अनुसूत्र के संबंध में रिलेशन, इसको भी लगाइए, यहाँ से न्यूमेरिकल में काम देगा, ठीक है ना। क्या होता है, अनुसूत्र बराबर एन गुने मूलानुपाती सूत्र होता है, इसको हम लोग न्यूमेरिकल में यूज करेंगे, ठीक है ना। न्यूमेरिकल में यूज करेंगे, जहां एन क्या है, एक पूर्ण संख्या है, और यह यौगिक के अनुभार और मूलानुपाती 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 भार को जो है इंडिकेट करता है। एन बराबर क्या हो गया जी, अनुभार बटा मूलानुपाती भार। यहां से जो है न्यूमेरिकल बनाया जाएगा, न्यूमेरिकल में इसका यूज किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहां से क्वेश्चन, ये टेबल से क्वेश्चन एग्जामिनर निकालेगा, ये टेबल से क्वेश्चन एग्जामिनर निकालेगा। कैसे निकालेगा वो मैं बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। कैसे निकालेगा ना वो मैं, मैं बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से टेबल जो है क्वेश्चन कैसे निकालेगा जी, आपसे पूछ देगा फेरिक सल्फेट का अनुसूत्र क्या होता है, F E two S O four का होल थ्राइस होता है। वैसे मैं आप लोगों को पेड वाले ग्रुप में पूरा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला का टेबल के साथ में प्रोवाइड करा दिया हूं, वो चीज को देखना बहुत जरूरी है। इंपॉर्टेंट फॉर्मूला का टेबल जो है प्रोवाइड करा दिया गया है जी। और भी जो है, जो है ना एक स्पेशल मैं आपको फिर से प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है।
देखिएगा पोटेशियम सल्फेट का क्या होता है, के टू एस ओ फोर होता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का N A H C O three, ये तो पता ना कितना बार पॉलिटेक्निक पूछ चुका है, पॉलिटेक्निक ही नहीं रेलवे एसएससी बहुत बार पूछ चुका है। पोटेशियम क्लोरेट का के सी एल ओ थ्री होता है, मर्क्यूरी क्लोरेट का H G C L O three होता है, उसी तरीका से एल्युमिनियम क्लोराइड का एल सी एल थ्री होता है, zinc sulphate Z N S O four, cupric, इसको पढ़ लीजिएगा। चीनी का तो पता ना कितना बार पूछ चुका है, चीनी का भी बहुत बार पूछ लिया गया है, कैल्शियम कार्बोनेट का भी बहुत बार पूछ लिया गया है। यहाँ पे इस, इस टेबल को एक बार आप लोग रीड कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, अब स्ट्रक्चरल फॉर्मूला पे बढ़ते हैं। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला को क्या बोला जाता है जी, इसी को तो बोला जाता है ना संरचना सूत्र। किसी यौगिक के अणु में उपस्थित परमाणुओं की सजावट या विन्यास प्रदर्शित करने वाले सूत्र को संरचना सूत्र बोला जाता है। कुछ यौगिक संरचना सूत्र जैसे देखिएगा जल होता है, जल का अणुसूत्र क्या होता है, एच टू होता है। संरचना सूत्र देख सकते हैं, दो ये जो है हाइड्रोजन बॉन्ड यहाँ पे जो है यहाँ पे जुड़ा हुआ कनेक्ट है। उसी तरीके से अमोनिया का अणुसूत्र एन एच थ्री होता है, एन के साथ तीन को जो है हाइड्रोजन कनेक्ट है। उसी तरीके से टेबल को देख लीजिएगा, यहाँ से ये टेबल याद कर लीजिएगा जी, ठीक है ना। देख सकते हैं बेंजीन का भी बहुत और पूछ दिया है, सी सिक्स एच सिक्स होता है, देख सकते हैं सभी आपस में हाइड्रोजन कनेक्ट होता है। ये जो है संरचना सूत्र है, ठीक है, और ये क्या है अनुसूत्र है। एक बार टेबल को आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हम लोग अब आते हैं, यहाँ से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन यहाँ से भी निकलेगा, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आते हैं, केमिकल इक्वेशन कैसे बनता है, केमिकल इक्वेशन कैसे बनाया जाता है जी, रासायनिक समीकरण कैसे होता है, ध्यान से देखिएगा। रासायनिक संकेतों तथा अनुसूत्रों के पद में व्यक्त वास्तविक रासायनिक अभिक्रिया के संक्षिप्त रूप से रासायनिक समीकरण बोलते हैं। कहने का मतलब क्या हुआ, रासायनिक संकेत तथा उसके अनुसूत्र के पद में व्यक्त वास्तविक जो रासायनिक अभिक्रिया जो कराया जाता है ना, उसके संक्षिप्त रूप से रासायनिक समीकरण उसी को बोला जाता है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के संयोग से क्या बनता है जी, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के संयोग से क्या बनता है, जल बनता है, ठीक है ना। यही तो एक रासायनिक समीकरण हो गया, ठीक है ना। इस अभिक्रिया के शब्दों से यहाँ पे रासायनिक समीकरण बनता है। ध्यान से देखिएगा, संकेत और सूत्रों की मदद से निम्नलिखित प्रकार से जो है ना बनाया जाता है। देखिएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या बन रहा है, एच टू ओ बन रहा है, यानी जल बन रहा है। इसी को जो इसी प्रोसेस से जो है ना, ये कौन सा प्रोसेस से बनता है, केमिकल इक्वेशन जो है ना, रासायनिक समीकरण इसी को बोला जाता है। इसमें कौन कौन सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है देख लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा, जब इक्वेशन बनाया जाता नहीं हुई ऐसे आपको इलेवेंथ में पढ़ना है, सिंबॉलिक ध्यान से देखिएगा, कहीं भी इक्वेशन में अगर एस दे रखा है तो इस सॉलिड का जो है इंडिकेट है, इंडिकेशन है, आई दे रखा है तो लिक्विड का इंडिकेशन कोई भी इक्वेशन में दिया हुआ रहता है ना, कभी कभी ऐसे का साइन साइन दिया हुआ रहता है, ऐसे भी साइन दिया हुआ रहता है, कोई पॉजिटिव भी रहता है, कोई जी भी रहता है, यानी उसी का रिप्रेजेंटेशन है किसका किसका क्या इंडिकेशन है। देखिएगा जी दिया हुआ रहता है तो गैस का इंडिकेट करता है, ऐसे एरो रहता है तो अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया का इंडिकेट कर रहता है, और ऐसे रहता है तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया का इंडिकेशन रहता है, नीचे की ओर रहता है तो अवक्षेप बनने का सूचक होता है, और ऐसे रहता है तो गैस निकलने का सूचक होता है। ये केमिकल इक्वेशन में सब यूज होता है। प्लस केसीएल रहता है तो मुक्त ऊर्जा होता है, और माइनस केसीएल रहता है तो उष्मा क्षेपी होता है, और डेल्टा जो रहता है ना वो यौगिक को गर्म करने का सूचक रहता है। ये जो है सिंबल, ये गर्म करने का सिंबल है, इक्वेशन में इंडिकेट करता है तो, और एक्यू रहता है तो जलीय का इंडिकेट करता है। ये जस्ट इंडिकेशन है, ठीक है, कैसे कैसे इक्वेशन में किसका किसका इंडिकेशन कैसे होता है। ध्यान से देखिएगा, रासायनिक समीकरण लिखने का विधि हम लोग सबसे पहले देखते हैं। अब हम लोग देखते हैं रासायनिक समीकरण लिखने का विधि, कैसे रासायनिक समीकरण लिखा जाता है जी। पहला प्रोसेस है अभिकारक पदार्थों के प्रतीक सूत्रों को बाईं ओर लिखा जाता है, बिल्कुल बाईं ओर लिखा जाता है, ठीक है, इस साइड लिखा जाता है। और निर्मित पदार्थ, जो पदार्थ बनता है ना, जो उत्पाद, जो फाइनल प्रोडक्ट जो बनता है, उसका प्रतीक सूत्रों को दाईं ओर लिखा जाता है। अभिकारकों और उत्पादों के बीच में एरो का सिंबल दिया जाता है, ठीक है ना। देखिएगा, पहला ये प्रोडक्ट है, दूसरा दूसरा उत्पादक है, एरो का सिंबल देकर के जो है तीसरा प्रोडक्ट उत्पाद जो है फाइनल प्रोडक्ट बनाया जाता है। ये जो है समीकरण यानी इक्वेशन लिखने का प्रोसेस है, ठीक है ना। इक्वेशन लिखने का बिल्कुल प्रोसेस देखिएगा, जैसे एक हो गया H2 plus O2 के साथ करवाते हैं तो क्या बनता है, H2O बनता है। जैसे देखिएगा इक्वेशन बैलेंस कर देते हैं, टू एच टू हो गया, टू एच टू यानी टू एच टू हो गया, ठीक है ना। कुछ इस तरीका से इक्वेशन बनता है, दोनों के साथ बीच में एरो का सिंबल होता है, ठीक है। अगला पॉइंट जो हम लोग देखते हैं, अगला पॉइंट क्या बोला जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। एक रासायनिक समीकरण में अभिकारकों और उत्पादों की भौतिक अवस्थाओं का उल्लेख भी किया जाता है। जैसे जी को गैस से इंडिकेट करते हैं, AQ को जलीय से, आई को तरल से, एस को ठोस से। ये सब इक्वेशन में कहीं कहीं दिखने को मिलेगा, तो आपको समझ जाना पड़ेगा कि जी लिखा ले तो गैस है, AQ लिखा ले तो जलीय है, आई लिखा ले तो तरल है, एस लिखा ले तो ठोस है। तीसरा क्या है, यह रासायनिक समीकरण एक वास्तविक रासायनिक अभिक्रिया को प्रदर्शित करता है जिसमें अभिकारक और उत्पाद ज्ञात होते हैं, ठीक है। अगला है असंतुलित रासायनिक समीकरण को रूपरेखात्मक रासायनिक समीकरण के रूप में जाना जाता है। इक्वेशन को बैलेंस कैसे किया जाता है, हम तो इक्वेशन लिखने का प्रोसेस हम लोग जान लिए कैसे लिखा जाता है। अब इक्वेशन को बैलेंस कैसे किया जाता है, ठीक है ना, <clears throat> वो चीज को देखते हैं। पहला है हीट एंड ट्रायल मेथड, अनुमान और संतुलित मेथड, ठीक है। दूसरा है पार्शियल मेथड, जिसको आंशिक विधि बोला जाता है। तीसरा है आयनिक मेथड, जिसको आयनिक विधि बोला जाता है, ठीक है ना।
एक रासायनिक समीकरण को दो या दो और एक रासायनिक समीकरण को दोनों ओर एक तत्व के परमाणुओं की संख्या समान होनी चाहिए द्रव्यमान संरक्षण का नियम से, और समीकरण को संतुलित करने पर यह विधि आघात परीक्षण विधि कहलाता है, क्योंकि इसमें मात्र सबसे छोटे पूर्ण और गुणांक के प्रयोग करके समीकरण को संतुलित किया जाता है। यह ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट यह सब नहीं है। आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ से क्वेश्चन जो पूछेगा ना वो मैं इंडिकेट जो ऑलरेडी कर दिया हूँ, जो जो क्वेश्चन पूछता है। और यहाँ से ज्यादातर जो है ना क्वेश्चन जनरली जो पूछता है ना वो पूछता है जो है परमाणुओं की संख्या निकालना, मूलानुपाती सूत्र दिए हुए रहेगा और उसके अनुसूत्र निकालने के लिए बोल देगा। इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो हम लोग क्वेश्चन के सेशन में देखेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं, वैसे यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछेगा लेकिन देख लेते हैं, अगर पूछ दे तो देखना जरूरी है ना। आयनिक इक्वेशन यानी आयनिक समीकरण क्या है? वैसी रासायनिक समीकरण जो अभिक्रिया में वास्तविक रूप से भाग लेने वाले परमाणुओं एवं आयनों को दर्शाता है उसी को आयनिक अभिक्रिया बोलते हैं। जैसे देखिएगा Zn में अगर हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनता है, Zn यानी जिंक आयन और H2 बनता है। देखिएगा इसमें प्लस जो चार्ज है ना और इसमें टू प्लस जो यहाँ से ब्रेक होकर के जो फाइनल बना जिसमें जिंक पे जो आयन आ गया वही चीज को बोला जा रहा है आयनिक इक्वेशन में ये चीज यूज होता है। उसी तरीके से थर्मोकेमिकल क्या है जी, थर्मोकेमिकल इक्वेशन वैसी रासायनिक समीकरण जिसमें रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होने वाले ऊष्मा परिवर्तन दर्शाए गए हो उसको रासायनिक समीकरण बोला जाता है। ध्यान से देखिएगा N2 और 3H2 में देख सकते हैं यहाँ पे थर्मोकेमिकल जो है यहाँ पे इंडिकेट कर दिया गया है ना, प्लस 22.5 किलो कैलोरी यहीं पे यहाँ पे बोला जा रहा है, और इससे माइनस तैतालीस पॉइंट सिक्स किलो कैलोरी यही चीज को यहाँ पे बोला जा रहा है कि इतना किलो कैलोरी यहाँ पे इंडिकेट कर दिया जाता है इक्वेशन में, थर्मोकेमिकल इक्वेशन में वही चीज को बोला जा रहा है ना ऊष्मा रासायनिक समीकरण यानी थर्मोकेमिकल जो है इक्वेशन। इस चैप्टर में हम लोग को इतना ही थ्योरी था जो हम लोगों ने देख लिया, ठीक है ना। और इसका हम लोग न्यूमेरिकल और एमसीक्यू जो है नेक्स्ट सेशन में लगाएंगे। इससे जो है न्यूमेरिकल ज्यादातर मूलानुपाती सूत्र निकालने के लिए बोल देगा, अनुसूत्र निकालने के लिए बोल देगा, या फिर परमाणुओं की संख्या निकालने के लिए बोल देगा, और जो है ना यही सब आप कुछ फॉर्मूला पूछता है, ठीक है। इससे जो जो मेन मेन क्वेश्चन पूछे थे ना नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, जो पढ़े हैं उसका सारांश थोड़ा सा मेमोरेबल फैक्ट देख लेते हैं। एक रासायनिक अभिक्रिया का प्रतीकात्मक रूप से एक रासायनिक समीकरण के रूप में दर्शाया जाता है। बिल्कुल, एक रासायनिक समीकरण में तत्व के प्रत्येक तत्व के प्रतीक सिंबल या यौगिक के सूत्र शामिल होते हैं। बिल्कुल, एक एक यौगिक का सूत्र निम्नलिखित का संकेत होता है, इसको संघटक परमाणु, ये तो ठीक है वो चीज देखिए लिए है। एक यौगिक का सूत्र उसके रासायनिक संगठन को दर्शाता है। बिल्कुल, ये सब देख लीजिएगा। H two S hydrogen sulphide ना कि डाई हाइड्रोजन सल्फाइड, इसको बहुत लोग डाई हाइड्रोजन बोल देते हैं, ठीक है ना, ये सब पढ़ लीजिएगा। एच टू ओ को हाइड्रोजन मोनोऑक्साइड को समानतर जल के रूप में जाना जाता है, बिल्कुल ये तो सभी को पता है। एन एच थ्री को अमोनिया के रूप में जाना जाता है।
नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड यानी अमोनियम अमोनिया के रूप में इसको जाना जा, जाता है। ये सब चीज एक बार देख लीजिएगा। अनेक दहन अभिक्रियाएं संयोजन अभिक्रिया होती है, बिल्कुल। एक एक अधिक क्रियाशील धातु अपने विलयन से कम क्रियाशील धातु को विस्थापित कर सकती है, अतः इस अभिक्रिया को विस्थापन अभिक्रिया के रूप में भी जाना जाता है। ये जस्ट थ्योरेटिकल पॉइंट था, ये चीज को हम लोगों ने देख लिया। और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछेगा वो चीज हम लोगों ने फॉर्मूला भी इंडिकेट कर दिया था। देखिएगा यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो जो मैं इंडिकेट किया था ना वो सब चीज याद कर लीजिएगा जी। वीवीआई जो लगाया था याद करने के लिए, यहाँ से भी ये क्वेश्चन पूछ देगा, ये टेबल से भी पूछ देगा। देखिएगा यहाँ पे जो ये दोनों फॉर्मूला है ना, ये दोनों फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दोनों फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, रट लीजिएगा, यहाँ से न्यूमेरिकल में अगला दिन काम देगा, ठीक है ना। और यहाँ पे ये सब चीज देख लीजिएगा, इसका लैटिन नाम ये सब देख लीजिएगा, लैटिन नाम यहाँ से जो है ना पूछा जाता है, लैटिन नाम यहाँ से पूछा जाता है, ठीक है। और ये वाला टेबल को पढ़ लीजिएगा, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। यानी कहने का मतलब हम लोग इस चैप्टर को द एंड कर चुके हैं। और केमिस्ट्री का बता दूं कि मोस्टली सिलेबस कंप्लीट हो चुका है आपका, ठीक है ना, मोस्टली सिलेबस कंप्लीट हो चुका है। एक चैप्टर जो बचता है कार्बन एंड कंपाउंड, उसको भी और जो है ना उसको भी कोशिश किया जाएगा जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाए। आपको केमिस्ट्री में मैं बता दूं कि यहाँ पे nature matter, atomic weight, molecular weight सारा कंप्लीट करा दिया। Structure of behaviour of gases, chemical bond, यहाँ पे periodic table, radio activity, metal non metal, chemical reaction तो आज हो गया, ये सारा चीज जो है करवा दिया गया है। साथ ही साथ सॉल्यूशन, कॉम्बिनेशन ऑफ फ्यूल यानी ईंधन वाला भी करवा दिया गया चैप्टर, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री भी करवा दिया गया। एक चैप्टर सिर्फ बचता वो है कार्बन एंड कंपाउंड, वो बहुत ही स्कोरिंग चैप्टर है जी। कार्बन एंड कंपाउंड भी बहुत स्कोरिंग चैप्टर है, उसको भी करवा दिया जाएगा जल्द ही जल्द। और आप लोग को सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो प्रोवाइड होगा, वो पॉलिटेक्निक टेस्ट का होगा। और सारा लोग PDF को डाउनलोड करके स्टडी कंटिन्यू कीजिए, डेली प्रैक्टिस कीजिए। किसी में प्रॉब्लम होता है वीडियो देखिए, सारा वीडियो अवेलेबल है। आज जो है ना एक सौ उनतीस नंबर का एक क्लासेज है, एक सौ उनतीस नंबर, और लगभग 50 से 55 जो है टेस्ट हो चुके हैं। सारा लगभग पौने दो सौ के लगभग आपका यहाँ पे वीडियो प्रोवाइड हो गया है इस चैनल के माध्यम से पॉलिटेक्निक का। सारा वीडियो को स्टडी करते रहिए, कम से कम एक से दो बार वीडियो को जरूर देखा कीजिए, ठीक है। और जो भी अभी paid course PDF study material जो है परचेज करना चाहते हैं, जल्द से जल्द पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन नंबर पे कांटेक्ट करके व्हाट्सअप करके यहाँ से इंक्वायरी कर सकते हैं। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में आपको मिल जाएगा। और जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए और अपना प्रिपरेशन को बूस्टअप कीजिए। अब रिवीजन करने का टाइम आप लोग को आ चुका है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दो बजे सभी लोग आ जाइएगा। ज्योमेट्री का आज हम लोग द एंड करने वाले हैं। ज्योमेट्री में आज ब्रीथ का हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, क्या कि ब्रीथ को से क्वेश्चन आपको पॉलिटेक्निक एग्जाम में बहुत देखने को मिलता है। तो सभी लोग दो बजे प्रेजेंट होइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।